नूब्रा वैली कोई भी अगर लदाक का प्लान कर रहा है तो उनके आइटिनेरी में नूब्रा वैली जरूर रहती है अब नूब्रा वैली का दो फेमस जगा है जहां पे लोग स्टे करते हैं एक हो गया हमारा हुंदर और दूसरा हो गया दिसकित बाकी और भी जगा है बट ये दोनों फेमस है नूब्रा वैली के बीच में बहती हुई शायोक नदी जो की काराकुरन रेंज से लदाक रेंज को डिवाइड करता है दिसकित मुनास्टरी के सामने मेतरी पुद्धा का एक सो आठ फीट का बना हुआ ये स्टैचू नूब्रा वैली के और फेस किया हुआ बनाया है जो भी नूब्रा वैली के लिए आते हैं वो आईदर दिसकित में रुखते हैं ये दिसकित से ही 5 से 7 किलोमेटर दूर हुंदर है वहां रुखते हैं दिस कित में रुकेंगे तो आपको ये वास्ट वैली व्यू आएगी और अगर हुंदर में आप रुकते हैं तो आप सैंडियों उसके जादा सामने होंगे शायोक नदी भी आपके नजदीक होगी हमारे इस ट्रिप में हमने हुंदर को बेस बनाया the reason being this girl क्योंकि इसे सैंड डिगिंग करना था और इसे हमने ब्राइब भी दिया था कि अगर तुम अच्छे से रहोगी तो तुम्हें एक दिन पूरा हम सैंड डिगिंग के लिए देंगे हुंदर जो की कोल डिजट है यहाँ पे लोग डबल हम कैमल राइडिंग के लिए भी आते हैं अब हुंदर में है तो बच्ची को सैंड डिगिंग के लिए लेके जाना ही पड़ेगा तो सुबह के लगभग 11-12 बजे हम तूरिया को वहाँ लेके गए थे उसने वहाँ पे इतने सारे फेंस बनाए और लगभग 2 घंटा वहाँ पे वो सैंड डिगिंग ही करती रही हमने जब लदाक की आइटिनेरी बनाई थी तो हमने ये मेक शूर किया था कि एक दिन ट्रावल करें दूसरा दिन रेस्ट करें इससे अगर आप ड्राइफ कर रहे हो आपको भी अराव मिल जाता है और स्पेशली अगर बच्चे के साथ ट्रावल कर रहे हो तो वह भी अक्लमेटाइज करता हुआ चलता है तो दिस इस वन अफ दरीजन की आज हम तुर्टुक के लिए नहीं गए हमारे साथ चो भी घुम बाना है वो भी हमें तब पता चला जो हम अल्रेडी कर चुके थे लदाग में मैक्सिमम जगा डिनर और ब्रिक्फस्ट इंक्लूडल होता है सारे होमस्टे में तो लंच हमने बाहर किया था और यहां पे काफी ऑप्शन्स भी हैं हुंडर में हम ग्यालपो हाउस में रुके पर्टी कैसा है तो आप वो वीडियो को जरूर देखना यहां पे फिलहाल मैंने आपको अपना रूम दिखाया है जहां पे हम एक दिन के लिए रुके थे वक्त था शाम का और हमने डिसाइड किया था शाम को भी तूरिया को ले जाएंगे कैमल राइट के लिए जो हमारा आफ्टेनून में रह गया क्योंकि तभी बहुत धूप थी यहां पे बच्चों का चार्ज लगभक 3-4 सल तक का 0 है बट अडल्ट है तो उनका 490 पड़ता मुझे और प्रतीक को कैमल राइट नहीं करना था बच्चया तूरिया की चाचा जी तो जी हां तूरिया ने अपना फर्स्ट कैमल राइट किया वह भी कोल्ड डेजर्ट में अपने चाचा के साथ यहां एज देखके बच्चों की टिकेट नहीं बलकि हाइट और वेट देखके देती है तो तूरिया का हाइट और वेट देखते हुए इसका कुछ भी चार्ज नहीं लगा फाइनली किसी एक जगा पे उसका वेट कम होने का फाइदा हमें मिला यहां कैमल राइट के अलावा भी और भी आक्टिविटी थी जैसे यह बाइक राइड और शूटे शाम के वक्त नजारे तो बहुत अच्छे थे साथ में भीड भी काफी बढ़ गई थी शाम के वक्त यह कैमल, यह बरफीली पहार और यह सैंडी उनका कम्बिनेशन कुछ अलग ही लग रहा था हमारा एक दिन नूबरा में बहुत अच्छे से रेस्ट हो गया स्पेशली तूरिया जो इतने दिन अपने रोड ट्रिप में बोर हो रही थी आज का दिन उसने बहुत इंजोई किया और हमने अच्छे से अक्लिमेटाईज भी कर लिया तो इसी के साथ आज का यह हमारा ब्लॉग यहीं पे खतम होता है मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ